तो छत्तीसगढ़ व्यापम में जो है सी सी जी में जो है प्री बी एड और प्री डी एल एड दोनों का रिजल्ट जारी हो चुका है। तो काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आ रहा है कि सर आखिरकार कितने नंबर, कितने मार्क्स, कितने रैंक वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन हो पाएगा, कैटेगरी वाइज जो है सिलेक्शन किस तरह से हो पाएगा, general, O B C, S C और एस टी कैटेगरी वाले स्टूडेंट के कितने नंबर होना चाहिए बी एड और डी एल एड के लिए। तो आप लोगों को इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाला है, जिससे आपके जितने भी डाउट्स होंगे, आपके जितने भी क्वेश्चन जो आपके माइंड में चल रहे होंगे, वो सभी डाउट्स आपके क्लियर होने वाले हैं। तो बी एड की अगर हम बात करें तो कितने आ, किसका जो है सिलेक्शन हो पाएगा और सीटें जो है कितने हैं। तो सबसे पहले मैं आपको सीटें बताना चाहता हूँ। बी एड के लिए छत्तीसगढ़ में जो है कुल टोटल चौदह हज़ार चार सौ सीटें हैं। जी हाँ, छत्तीसगढ़ के लिए आपके बी एड करने के लिए जो है चौदह हज़ार चार सौ सीटें हैं। वहीं अगर हम बात करें डी एल एड की, तो डी एल एड के लिए छत्तीसगढ़ में जो है छः हज़ार सात सौ दस सीटें हैं आप सभी के लिए जो है डी एल एड कोर्सेज करने के लिए। बी एड जो होता है ग्रेजुएशन के बाद किए जाते हैं, डी एल एड जो होता है वो बारहवीं के बाद किए जाते हैं। तो अगर हम बात करें तो यदि आप जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं और बी एड एंट्रेंस एग्जाम्स को यदि आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो जनरल कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके मार्क्स जो है पचहत्तर से अस्सी होने चाहिए। जी हाँ, यदि आपके एग्ज़ाम्स में जो है पचहत्तर से अगर यदि आपके पचहत्तर से अस्सी नंबर यदि आपके बन रहे हैं, पचहत्तर से अस्सी नंबर यदि आपके आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो पाएगा। वहीं यदि आप ओ बी सी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हैं तो इसमें आपका जो है सत्तर से पचहत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन हो पाएगा। यदि आप एस सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आपका जो है पैंसठ से सत्तर नंबर में आपको सिलेक्शन जो है देखने को मिल पाएगा। अगर आप एस टी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आपका यदि मार्क्स जो है पचास से पचपन नंबर आ रहे हैं फिर भी आपका सिलेक्शन जो है देखने को मिल पाएगा। डी एल एड की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट है तो सत्तर से पचहत्तर नंबर में आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट है तो पैंसठ से सत्तर नंबर में आपका सिलेक्शन हो पाएगा। यदि आप एस सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट है तो साठ से पैंसठ नंबर में सिलेक्शन होगा। एस टी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हो तो पचास से पचपन नंबर में फिर आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो इतने नंबर लाने वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन जो है इजीली जो है डेफिनेटली हो पाएगा। और जिनके कम मार्क्स आ रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स का आखिर क्या, तो कम मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर हम बी एड और डी एल एड दोनों को ही अगर हम मिला लें तो इसमें कॉम्पिटिशन्स काफ़ी ज़्यादा है, लगभग साढ़े तीन लाख जो है कॉम्पिटिशन्स में है। इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। बी एड के लिए अकेले एक लाख बयानवे हज़ार जो है कैंडिडेट्स हैं, डी एल एड के लिए एक लाख उनचास हज़ार कैंडिडेट्स हैं, तो लगभग अराउंड जो है साढ़े तीन लाख जो है कैंडिडेट्स हैं। तो साढ़े तीन लाख कैंडिडेट्स हैं और सीटें जो है काफ़ी कम लिमिटेड सीटें हैं। तो जिस स्टूडेंट के ज़्यादा अच्छे से मार्क्स आ रहे होंगे, जिस स्टूडेंट के अच्छे से नंबर आ रहे होंगे, जिस स्टूडेंट के बहुत अच्छे से मार्क्स आ रहे होंगे, उन्हीं स्टूडेंट का सिलेक्शन हो पाएगा। और जिन स्टूडेंट का अगर कम मार्क्स आ रहे होंगे, जिस भी स्टूडेंट का अगर कम नंबर आ रहे होंगे, उनका जो है मोस्ट यही है कि उनका सिलेक्शन शायद ही हो पाएगा। तो यही चीज़ें होता है कि आपको रियलाइज़ बाद में होता है, आपको अफसोस, आपको वो रिग्रेट फील तब होता है जब रिजल्ट जो है जारी होता है। तब आपको लगता है कि काश हमने और थोड़ी सी मेहनत किया होता, तब आपको लगता है कि काश हमने और थोड़ी सी एफर्ट लगा लिया होता, काश हमने थोड़ी सी और मेहनत कर लिया होता, काश हमने और थोड़ी सी हार्ड वर्क कर लिया होता तो हमारा सिलेक्शन हो गया होता, या शायद हमें कामयाबियाँ मिल गई होती। ये चीज़ें आप जो है सोचते हैं। लेकिन जब आपके पास टाइम होता है, लेकिन जब आपके पास समय होता है, तब आपको तब आप उस टाइम मेहनत नहीं करते, तब आपको उस टाइम की वैल्यू नहीं होता। तो यही है कि जिसने भी अगर समय की वैल्यू नहीं किया, समय के जिसने भी अगर कद्र नहीं किया, तो यही समय है जो आपके भी कद्र नहीं करेगा। जब आपका टाइम हाँ सही रहता है, तो जब अगर आपका अच्छा वक्त चल रहा हो, अच्छा टाइम चल रहा है, तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना है। ख़राब टाइम चल रहा है तो भी आपको मेहनत करना है, यानी कि बैलेंस करके आपको जो है चलना पड़ेगा। चाहे ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स हो या परेशानी हो, वो उन सभी को साइड रखकर आपको सिर्फ काम करना है। तो काउंसलिंग का डेट जो है बहुत जल्द आप सभी के लिए डेट फाइनल होने वाला है। सीजी व्यापम के द्वारा आप सभी का काउंसलिंग का डेट भी आप सभी के लिए बहुत जल्द आएगा। तो जब भी सीजी व्यापम के द्वारा काउंसलिंग का डेट जो है फाइनल होगा, काउंसलिंग का डेट अनाउंसमेंट होगा, मैं आप सभी को जो है अवश्य रूप से ज़रूर बताऊंगा। तो छत्तीसगढ़ व्यापम बीएड और डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार चौबीस आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बीएड और डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार चौबीस आप सभी के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप सभी के लिए कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा ज़रूरी, आप सभी के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, ठीक इसी तरह से इतने मार्क्स वाले स्टूडेंट का ही सिलेक्शन हो पाएगा, इतने नंबर लाने वाले स्टूडेंट का ही बीएड या डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा। कम नंबर लाने वाले स्टूडेंट बिल्कुल भी एंट्रेंस एग्जाम जो है क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। इसीलिए कहते हैं कि लाइफ आपको बार बार मौका नहीं देगी। एक बार अगर आपके हाथ से मौके निकल जाते हैं, एक बार अगर हाँ आपके हाथ से वो अपॉर्चुनिटीज़ निकल जाती है, तो फिर उसके लिए काफ़ी ज़्यादा रिग्रेट करना पड़ता है, फिर उसके लिए काफ़ी ज़्यादा अफसोस करना पड़ता है। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके काम पर फोकस करो, जितना ज़्यादा हो सके मेहनत के ऊपर जितना ज़्यादा हो सके हार्ड वर्क के ऊपर ही आपको फोकस करना है। तो जितना ज़्यादा आप कोशिशें करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, उतना ही ज़्यादा आप सभी के लिए अच्छा हो पाएगा, उतना ही ज़्यादा आप सभी के लिए बेहतर हो पाएगा, उतना ही ज़्यादा आप सभी के लिए बेस्ट फिर हो पाएगा। तो बीएड और डीएलएड एंट्रेंस एग्ज़ाम दो हज़ार चौबीस ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी अपने आप में कहीं ना कहीं आप लोगों को देखने को फिर मिल पाएगा। तो बहुत जल्द आप सभी के लिए मैं रिजल्ट जो है आपके अनाउंसमेंट हो चुके हैं, तो बहुत जल्द आप सभी के लिए काउंसलिंग का डेट भी आने वाला है। तो जब काउंसलिंग का डेट फाइनल होगा तो आपको ज़रूर बताऊंगा। तो काउंसलिंग आपके first round, second round, third round तक के जो है आपके काउंसलिंग होता है। अगर उसमें अगर सीट खाली रह जाते हैं तो थर्ड राउंड तक के काउंसलिंग होगा, नहीं तो अगर सीट फुल हो जाते हैं तो सेकेंड राउंड में ही, फर्स्ट और सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में ही सीट अलॉट हो जाएंगे, तो उतने में ही सभी का फिर सिलेक्शन हो पाएगा। तो छत्तीसगढ़ व्यापम बीएड और डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार चौबीस आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी, आप सभी के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण आप लोगों को देखने को मिल पाता है। तो देखिए बीएड और डीएलएड दोनों ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बीएड और डीएलएड दोनों ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए देखने को मिल पाते हैं। तो जितने भी चीज़ें होती हैं जो आप सभी के लिए निकाले जाते हैं, जितने भी चीज़ें जो आप सभी के लिए निकल के आते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो बस यही है कि थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो जिन्होंने भी ज़्यादा मेहनत किया, जिन्होंने भी ज़्यादा अच्छे से मार्क्स लाए हैं, उन्हीं का सिलेक्शन जो है हो पाएगा। जिनके अगर कम मार्क्स आ रहे हैं, जिनके अगर कम नंबर हैं, तो उनका सिलेक्शन तो फिर नहीं हो पाएगा। तो यही है कि जिन्होंने मेहनत ज़्यादा किया, जिन्होंने हार्ड वर्क ज़्यादा किया, जिन्होंने ज़्यादा एफर्ट लगाया, उनका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। और जिन्होंने अगर कम एफर्ट लगाया है, जिन्होंने अगर कम मेहनत किया, तो फिर उनका सिलेक्शन इसमें नहीं हो पाएगा। तो कहीं ना कहीं सब कुछ हमारे मेहनत के ऊपर, कहीं ना कहीं हर एक चीज़ें हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है, हमारे काम के ऊपर, हमारे मेहनत के ऊपर, हमारे हार्ड वर्क के ऊपर। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है, जितना ज़्यादा आप वीडियोस को शेयर करेंगे उतने ही ज़्यादा लोगों तक वीडियोस पहुंच पाएगा।